दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि हमारे देश में टमाटर के भाव सौ रुपये से भी क्रॉस कर चुके हैं। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम दो मेनली दो फैक्टर पर बात करेंगे। पहला, टमाटर के भाव बढ़ने के पीछे क्या मेनली रीजंस है, और दूसरा हमारा फैक्टर होगा कि सरकार इसके लिए क्या कर रही है, क्या सुझाव दे रही है, क्या आइडिया पर काम कर रही है सरकार। हम इन दो मेनली फैक्टर पर काम करने वाले हैं। तो hello everybody, I am pradeep rajpurohit and I welcome you all on Protouch. जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि तीन चार महीने पहले हम यूट्यूब शॉर्ट्स पर ऐसे वीडियो देख रहे थे जो कि पाकिस्तान से रिलेटेड होते थे। उसमें एक रिपोर्टर वहाँ की जनता से वहाँ पर टमाटर के भाव पूछता था, जो कि मेनली दो सौ या तीन सौ रुपये पाकिस्तानी रुपये में टमाटर के भाव चल रहे थे। वही स्थिति आज हमारे भारत में भी आ चुकी है। हमारे भारत में टमाटर के भाव अब सौ रुपये से भी ज़्यादा क्रॉस कर चुके हैं और कई कई क्षेत्र में तो यह दो सौ रुपये से भी क्रॉस कर चुके हैं। तो आज के हमारे वीडियो में हम मेनली कारण पर और solution के बारे में बात करने वाले हैं। तो पहले बात करते हैं हमारे कारण पर। What is the reason behind the टमाटर के प्राइस बढ़ रहे हैं, हाई हो रहे हैं, उसके पीछे रीजंस क्या है। उसमें पहला reason, मेनली जो reason बताया जा रहा है वो है बिपरजॉय। बिपरजॉय तूफान के कारण अमौसमीय में बारिश हुई थी। अब चूंकि टमाटर का पौधा बहुत नो-, कोमल पौधा होता है, जो कि ना तो ज़्यादा अत्यधिक गर्मी को सहन कर पाता है, ना ही अत्यधिक ठंड को या बारिश को सहन कर पाता है। बिपरजॉय तूफान के कारण होने वाली अत्यधिक बारिश के कारण टमाटर के पौधों में कमजोरियों के कारण वो टूटने लगे और उनकी फसल पूरी तरह खराब होने लगी थी। बताया जा रहा है एक डेटा के अनुसार बिपरजॉय तूफान के कारण लगभग चौंतीस हजार हेक्टेयर से भी ज़्यादा फसल के नुकसान हुई थी। इससे भारत को लगभग तेरह हजार करोड़ रुपए का नुकसान को झेलना पड़ा था। वहीं हमारे दूसरा मेनली कारण है कि इस बार टमाटर के जो बीज है, टमाटर की बुवाई कम की गई है, क्योंकि पिछली क-, खेती में जब टमाटर के भाव, भाव नॉर्मली ढाई से लेकर के पाँच रुपये किलो खुदरा भाव में मिल रहे थे, जो कि भाव वो लागत भाव को भी, अ, सस्टेन नहीं कर पा रही थी, लागत भाव को भी नहीं वापस कर पा रही थी। इसके कारण कि-, किसान बहुत ही हतोत्साहित हुए थे, जिसके कारण उन्होंने अपने टमाटर को सड़कों पर भी बिछा दिया था। ऐसे ऐसे भी खबर सामने आई थी। तो इस प्रकार हतोत्साहित होने के कारण इस बार किसानों ने टमाटर की बुआई भी कम कर दी है और यह उसके पीछे एक बहुत बड़ा reason है। और तीसरी है सप्लाई चेन, क्योंकि सप्लाई चेन भी बिपरजॉय तूफान और अन्य इफेक्टिव का, के कारण, अ, ब्लॉक हुई है, तो इसके कारण माना जा रहा है कि सप्लाई चेन भी इसका एक प्रमुख कारण है। पीयूष गोयल जो कि मंत्री है, कैबिनेट मंत्री है, उन्होंने अपनी एक स्पीच में एएनआई रिपोर्ट में बताया, रिपोर्टर से बताया कि चूंकि हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक से जब टमाटर आएंगे तो भाव को कंट्रोल कर दिया जाएगा। तो इसके पीछे कहीं ना कहीं यह अंदाज़ा भी लगाया जा रहा है कि टमाटर के भाव बढ़ने के पीछे सप्लाई चेन भी डिस्टर्ब हुई है, इसके कारण टमाटर के भाव बढ़े। तो ये हमारे टमाटर के भाव बढ़ने के पीछे तीन मेन reason थे। पहला, बिपरजॉय तूफान के कारण बेमौसम में होने वाली बारिश। दूसरा, हम किसान को उचित मूल्य प्रदान नहीं कर पाए, जिसके कारण किसान हतोत्साहित हुए और इस बार ऑलरेडी ही उन्होंने टमाटर की बुआई को कम कर दिया था। और तीसरा, सप्लाई चेन डिसरप्ट होना। अब कुछ आंकड़े टमाटर के उत्पादन से संबंधित को हम देख लेते हैं। वर्ष 2022 में भारत में लगभग दो करोड़ टन के आसपास टमाटर की बुआई की गई थी, टमाटर का उत्पादन किया गया था, जिसमें मध्य प्रदेश ने सबसे ज़्यादा अधिक टमाटर की खेती की थी और इसमें मध्य प्रदेश नंबर वन पर रहा। वहीं पर भी वर्ल्ड वाइड में हम बात करें तो चाइना के बाद इंडिया सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है जो टमाटर की बुआई करता है। नाउ अब हमारे हम वीडियो के दूसरे पार्ट में चलते हैं। गवर्नमेंट क्या कर रही है इससे रिलेटेड, हमारी सरकार इससे रिलेटेड क्या कर रही है इस समस्या को रोकने के लिए। जैसे कि पीयूष गोयल पीयूष गोयल सर ने एएनआई मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि जब हिमाचल प्रदेश और कर्नाटका से टमाटर आ जाएंगे तो टमाटर की वैल्यूज़ वापस पुनः अपनी ऐसी स्थिति में आ जाएगी और मतलब सप्लाई चेन पर गवर्नमेंट हमारी काम कर रही है। इसके अलावा और गवर्नमेंट क्या क्या काम कर रही है उससे रिलेटेड हम देखते हैं। पहला, गवर्नमेंट ने hackathon आयोजन किया है। hackathon यानी कि एक ऐसी विशेष सभा या चर्चा जिसमें गवर्नमेंट पब्लिक से सुझाव लेगी, पब्लिक से पंद्रह दिन के लिए सुझाव देगी कि आप हमें टमाटर के उत्पादन, टमाटर के प्रोसेस, टमाटर के स्टोरेज से रिलेटेड आइडियाज़ दीजिए, जिसको बोलते हैं hackathon. नॉर्मली पब्लिक से विचार या पब्लिक से सुझाव लेना ही hackathon कहलाता है। गवर्नमेंट इसके लिए पंद्रह दिन के लिए टमाटर पर hackathon कर रही है, जिसको tomato Grand Challenge भी कह रखा है। ग्रैंड tomato Grand Challenge के नाम से पंद्रह दिन की इस hackathon में गवर्नमेंट का मेन लक्ष्य होगा कि टमाटर का उत्पादन, टमाटर के स्टोरेज को कैसे बढ़ाया जाए। वर्ष 2018 में हमारी सरकार ने ऑपरेशन ग्रीन चलाया। ऑपरेशन ग्रीन के तहत हमारी खाद्य सामग्री में पड़ने वाले बेसिक फसल जैसे टमाटर, आलू और प्याज, इनके मूल्यों को कंट्रोल करना, इनके मूल्यों को एक नियत दर पर रखना, ये इसका लक्ष्य था। और 2018 से लेकर के 2023 इन चार सालों के भीतर भीतर यह ऑपरेशन कई बार टूटा है और अब हम इसे टमाटर के रूप में बढ़ भी देख सकते हैं। तो नॉर्मली गवर्नमेंट हमारी दो तरह से इसका उपाय कर रही है। पहला, hackathon करके, जिसके द्वारा पब्लिक से आइडिया को ऑब्जर्व किया जाएगा, जिसमें स्टूडेंट, स्कॉलर, प्रोफेसर्स या फिर अपनी फील्ड में महारथी हासिल करने वाले व्यक्ति को बुलाया जाएगा और वहाँ से आइडियाज़ को स्टोरेज किया जाएगा कि कैसे हम टमाटर की वैल्यू को एक कंसिस्ट वैल्यू रखा जाए, उसके रिलेटेड संबंधित होगी। और दूसरी, हमारी गवर्नमेंट कंटिन्यूसली सप्लाई चेन पर भी काम कर रही है। इसके अलावा एक पब्लिक, एक जागरूक नागरिक होने के नाते हमारे ओर से क्या क्या सुझाव दिए जा सकते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। पहला है कि प्यूरी बनाई जाए, टमाटर टमाटर को प्यूरी बनाई जाए ताकि उनका स्टोरेज आसानी से किया जाए और जब टमाटर की खेती में कमी आए तो उस प्यूरी का हम उपयोग कर पाए। चूँकि अब हमारी जीएसटी से रिलेटेड प्यूरी पर 12 परसेंट जी लगती है, जिसके कारण किसान उस प्यूरी को बनाने में, प्यूरी के प्रोडक्शन में इतना इतना रुचि नहीं दिखाते थे। यदि हमारी जीएसटी वैल्यू इसे 12 परसेंट से हम कर कर कम करके 8 परसेंट या उससे नीचे लेना आए तो टमाटर के प्रोसेस में हम टमाटर को प्यूरी बना सकते हैं, जिसके कारण हमारे फार्मर्स भी एक प्यूरी बनाने के रुझान में ज़्यादा आएँगे और ज़्यादा टमाटर की खेती करेंगे और उन्हें ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। जिसके कारण अगर हमारी tamato की खेती में कोई डिसरप्ट आता है, बीच में कोई तूफान या फिर किसी अन्य कारण से कोई डिसरप्ट आता है, तो हम प्यूरी का यूज़ करके, प्यूरी का एज ए रिप्लेस करके टमाटर का रिप्लेस कर सकते हैं। दूसरा है कि हम पॉली हाउस का उपयोग करें। सरकार को ये करने की ज़रूरत है कि पॉली हाउस से रिलेटेड जागरूकता पब्लिक तक पहुंचाने की ज़रूरत है, पॉली हाउस से रिलेटेड सब्सिडी देने की ज़रूरत है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा किसान पॉली हाउस का प्रयोग करके अपनी फार्मिंग सेक्टर को बढ़ाएं। अब मैं आपको बताता हूँ पॉलिंग हाउस का प्रयोग करके टमाटर की खेती को ज़्यादा कैसे की जा सकती है, क्योंकि पॉली हाउस एक ऐसा वातावरण, एक एक साइंटिफिक वातावरण के तहत तैयार की जाती है, जिसमें एक साइंटिफिक वातावरण के तहत टमाटर की खेती की जाती है। टमाटर का पौधा बहुत ही कोमल नाजुक पौधा की तरह होता है, जिसे ना तो अत्यधिक गर्मी सहन की जा सकती है और ना ही अत्यधिक ठंड या बारिश सहन की जा सकती है। यदि हम एक ऐसा पॉली हाउस के द्वारा एनवायरनमेंट तैयार कर देंगे तो प्रोडक्शन और उसका उत्पादन टमाटर का वो भी ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए हमारी गवर्नमेंट को ऐसी पॉली हाउस से रिलेटेड सब्सिडी पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने टमाटर को जो भाव बढ़े उस पर उन्होंने एक कमे उन्होंने ओपिनियन दिया कि या फिर ऐसे के पॉलिसी बनाई कि हम टमाटर को अब सब्सिडी रूप में बेचेंगे, यानी कि गौर टमाटर खरीदेंगे और उसे सस्ता कर कर पब्लिक को बेचेंगे। यदि हम यही सब्सिडी पॉली हाउस के रूप में दें तो फार्मर्स को और भी ज़्यादा फायदा होगा। ना सिर्फ टमाटर की खेती ज़्यादा बढ़ेगी, बाकी अन्य फसल भी खेती ज़्यादा बढ़ेगी, जिससे फार्मर्स की जो फार्मर्स की जो कमाई है उसमें भी वृद्धि की जाएगी। और <clears throat> अभी हमारे जैसे मंत्री मंत्री जी ने बताया, पीयूष गोयल साहब ने, कि जैसे हिमाचल प्रदेश और कर्नाटका से तो जो टमाटर आएंगे उसके बाद में टमाटर की प्राइस एक कंस्टेंट प्राइस बन जाएगी। लेकिन कुछ कुछ न्यूज़पेपर या फिर विशेषज्ञों का मानना है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। जब तक खरीफ की फसल की कटाई नहीं हो जाए, जब तक खरीफ की फसल अच्छी तरह से कटाई नहीं हो जाए, तब तक के टमाटर के प्राइस कंटिन्यूसली रहेंगे। I hope this video is beneficial for you. जहाँ तक हो सका है मैंने ये आपको इन्फॉर्मेशन देने का प्रयास किया। Please subscribe Protouch for more informative videos.